साथियों, जब हम एक Mobile phone ख़रीदते हैं तो वहाँ पे बहुत ही कन्फ्यूजन होता है Processor को समझने से लेके। मेनली एक Mobile phone में बहुत सारे स्पेसिफिकेशन होता है जो कि हम इजीली समझ जाते हैं, जैसे कि कैमरा कितना मेगापिक्सल है, बैटरी कितना एमएएच का है और भी कई सारी फंक्शनलिटीज हम बहुत ही ईजिली समझ जाते हैं। लेकिन बात जब हम Processor समझने की करते हैं तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है और हम समझ नहीं पाते हैं कि आखिर कौन सा Processor बेस्ट होगा। साथियों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर Processor होता क्या है और इसका Mobile phone में क्या यूज़ है, और समझेंगे कि आखिर ये octa core, dual core, quad core processors क्या होते हैं। तो साथियों, स्वागत है हमारे इस चैनल पे और आज के इस वीडियो में हम समझते हैं कि आखिर Processor क्या है। जिस तरह हमारे ह्यूमन बॉडी में ब्रेन का काम होता है, जहाँ पे एक प्रोसेसिंग होता है, जो जैसे कि आप सवाल पूछ दिया जाए कि बताइए थ्री प्लस फोर कितना है, तो आप तो ईजिली बता दोगे कि थ्री प्लस फोर सेवन होता है। लेकिन यही एक लार्ज स्केल पे कोई बड़ा सवाल पूछा जाए कि बताइए nine twenty eight into two twenty five आखिर कितना आंसर होगा, तो इस टाइम तो आपका Processor थोड़ा ढीला पड़ जाएगा। लेकिन Smartphone में क्या होता है कि उसमें एक अच्छा Processor होता है जो कि बहुत ही फास्ट कैलकुलेशन करता है, और जिस भी Smartphone, जिस भी Mobile phone के Processor बढ़िया होता है तो उसका काम भी बहुत ही ईजिली हो जाता है। यदि आप इस बात से नहीं समझे तो छोटा सा एग्जाम्पल आपको देते हैं कि फॉर एग्जाम्पल आप कोई गाड़ी खरीदने जाते हो तो उसमें आप सबसे पहले क्या देखते हैं? हाँ, इंजन, कि इंजन एक्चुअली कैसा है उस गाड़ी का। तो जैसा इंजन रहेगा दोस्तों वैसा ही आपका गाड़ी का परफॉर्मेंस होने वाला है। आपको इंजन यदि सही है तो आप ज़्यादा दिन तक उसका यूज़ कर पाइएगा। तो जस्ट लाइक इसी तरह से Mobile phone में आपका जो Processor है यही काम करता है। जो आपका जितना भी डीलिंग्स होते हैं, जितने एप्लीकेशन होते हैं, जितने सॉफ्टवेयर होते हैं, उनको जो कंट्रोल करता है वही Processor है। और इससे सिंपल लैंग्वेज में आप कंप्यूटर की सीपीयू के बारे में जानते ही होंगे कि जिसे ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी कहा जाता है। तो दोस्तों Mobile phone में उसी बात को Processor कह दिया गया है, जैसे कि कंप्यूटर में सीपीयू होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो दोस्तों Mobile phone में यूज़ होने वाले बहुत सारे प्रोसेसर्स होते हैं, जैसे कि Snapdragon, क्वालकॉम का Snapdragon हो गया 845, 720, 710, 665, तो बहुत सारे Processor होते हैं। ये एक्चुअली होता क्या है तो इसको थोड़ी देर बाद हम समझेंगे। MediaTek के भी प्रोसेसर्स आते हैं जो Mobile phone में हमें मिलते हैं। जो iPhone होता है, जैसे कि iPhone का एट ट्वेल्व Processor है वो अभी तक का सबसे Best Processor है, जो सेवन nanometer Technology भी बेस्ट है। तो दोस्तों ये समझने से पहले सबसे पहले आपको समझा देते हैं कि एक्चुअली कोर क्या होता है। तो कोर भी एक Processor यूनिट का ही एक पार्ट होता है दोस्तों। जैसे कि आप Processor यूनिट पे ध्यान से देखते होंगे तो ऊपर से तो कुछ पता नहीं चलता है, लेकिन अंदर में डिवाइड किए हुए रहते हैं। जब उस Processor यूनिट को दो भाग में डिवाइड होता है तो उसे हम डुअल कोर वहाँ पे नाम देते हैं। यदि वो चार भाग में डिवाइड होता है तो उसे हम क्वाड कोर कहते हैं। यदि वो आठ भाग में डिवाइड रहते हैं तो ओक्टा कोर कहलाता है। तो बेसिकली ये क्वाड कोर, डुअल कोर और ओक्टा कोर में से बेस्ट कोर क्या होता है तो इसका भी जवाब आप खुद दे सकते हैं, क्योंकि समझिए सिंपली क्वाड कोर कहने का मतलब उसमें चार कोर्स हैं, चार कोर हैं, और ऑक्टा कोर कहने का मतलब उसमें आठ कोर है उस Processor में। तो मेनली जब कोई इंसान से एक काम करने के लिए बोला जाए तो वो यदि आठ घंटा में एक इंसान लगाता है तो यदि वहाँ पे हम दो इंसान को उस काम को करवाएं तो क्यों ना चार घंटा में हो जाएगा। इसी तरह से दोस्तों इस कोर का काम होता है। यदि आठ कोर है तो कोई भी जो आपकी प्रोसेसिंग होने वाली है बहुत ही ईजिली हो जाएगा ओक्टा ये क्वाड कोर के कंपेयर में, डुअल कोर के कंपेयर में, तो वहाँ पे ऑक्टा कोर आपका बेस्ट होता है। तो साथियों अब हम समझते हैं nanometer Technology एक्चुअली होता क्या है। ये जो सेवन एन एम होता है, टेन एन एम पे Best Processor होते हैं, वो एक्चुअली दोनों में डिफरेंस क्या है। अभी तक का सबसे Best Processor जो होता है वो सेवन नैनोमीटर पे बेस्ट है। आखिर ये नैनोमीटर होता क्या है दोस्तों? तो ये नैनोमीटर एक डिस्टेंस मेजर करता है दोस्तों। जब कोई चिपसेट में बहुत सारे ट्रांजिस्टर लगे होते हैं जो एक्चुअली सिग्नल्स ट्रांसफ़र करता है और उसी सिग्नल्स ट्रांसफ़र होने के कारण आपका प्रोसेसिंग होता है और जो भी आप स्क्रीन पे इनपुट करते हैं तो उसका एक आउटपुट आता है प्रोसेसिंग के बाद। तो जितना कम नैनोमीटर बेस्ड टेक्नोलॉजी होगा उतना आपका सही होगा। एक्चुअली जब इस चिपसेट में लाखों हज़ारों करोड़ों ट्रांजिस्टर लगे होते हैं जो फटाफट सिग्नल्स भेजते रहते हैं, तो उन ट्रांजिस्टर्स के गेट के बीच का जो डिस्टेंस होता है वही सेवन नैनोमीटर का होता है, किसी का टेन नैनोमीटर का होता है, तो किसी का ट्वेल्व नैनोमीटर का होता है। तो बेसिकली जिसका सेवन नैनोमीटर का है यानी कि उसका सबसे कम डिस्टेंस है दोस्तों, तो वहाँ पे सिग्नल बहुत ही फ्रीक्वेंटली ट्रांसफ़र होगा, इससे आपका प्रोसेसिंग भी बहुत अच्छा होगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि सेवन नैनोमीटर पे बेस्ट जो आपका Processor है अभी के डेट में वो iPhone में यूज होता है दोस्तों, जो कि एप्पल ने इन्वेंट किया है। बाकी और भी बहुत सारे जोर शोर से इस टेक्नोलॉजी पे काम किया जा रहा है कि जितना अच्छा Processor होगा उतना ही अच्छी परफॉर्मेंस होगी। तो दोस्तों आपको अब समझ में आ गया होगा बेसिकली होता क्या है, Processor होता क्या है, इसका क्या यूज है Smartphone में।